हलो नमस्कार प्यारी विध्यारतियों वेट्षन जी निकलाशेज में आप सभी का तैदिल से स्वागत है दोस्तों अफ़न एक जो आवेदन की इस्तिकत की सूचना आई है उसके बारे में पंचर्चा करने वाजें चर्चा क्या थी दोस्तों कि बोर्ड दुआरा पसू पाल जारीकर विध्यारतियों की दिनांक 13-10 से यानि आज से फोरम स्टार्ट होने वाले थे और 11-11-12 तक ओनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किये गए थे उक्त ओनलाइन आवेदन बने की अवदि को अपरहाय कारणों से एतत द्वारा इस्तिकत कर दिया गया केवल आपकी फ परती इस्तिकत नहीं हुए है ओनली फोरम बरने की देट रोकी गई है आज आज से आपके फोरम नहीं बरेंगे जल्द ही आपके लिए फोरम डेट आपके लिए आजाएगी तो अब जो विध्यारति कंटिन्यू तेहारी में लग गए वो लग जाओ किसी भी परकार का भ् अपरेल से जून जून में जो एकजाम होगी तो यही डेट मानकर आपको तयारी करनी है कंटिन्यू आज अगर आपने पढ़ना चोड़ दिया और ऐसा सोच लिया ना की एकजाम डेट आगे बढ़ेगी तो फिर आप पढ़ाई नहीं कर पाओगे और दो तीन महीने आप ऐ इसे ही निकाल दोगी तो यह आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है फोरम बरना है कभी भी वरबर लेंगी एक महीने का टैम देते हैं जब दो जार पसुदन साइक दो जार शोड़ा की वेकेंशी आय थी मातर पैतालिश दिन का टाइम देता उसी में फोरम भी बरता औ करती रहेगी आपको केवल बस इतना ध्यान रखना है कि अपनी एक्जाम अप्रेल से जून के मद्दे होगी ठीक है और इसी के साथ कंट्यूनियू बने रखें आपकी कलासें रेगुलर सामने पसुपालन भी पार्ट का आपको सामको नो बजे कलास हो रही है ए पार्ट की कलासें सोमार से आपकी रेगुलर हो जाएगी इस्ट्री कल्चर जोगरोपी मेध मेध की जिसे राम सर ले रहे हैं परदीप सर आपकी कलास ले रहे हैं और साइंस की कलास भी सुरू हो जाएगी तो अपनी तयारी को बरकरार करने के लिए बरकरार बनाए रहो हिमत मतारो औ ना कि बरती की फिर बता रहा हूँ ठीक है तो ये जानकारी आपको मिल गई होगी और ऐसी जो भी अपडेट रहेगी आपके लिए अपने तुरंत प्रवाव से आपको बताएंगे तो सभी विद्यारती को ये इनफोर्मेशन मिल गई हो और इसको ज़्यादा शेयर करें ताक में आप मेसेज गरो कि सर क्या हुआ क्या नहीं हुआ पूरा वीडियो आराम से देखना जो मैंने आपको बताना था बता दिया और इसी प्रकार जुड़े रही है वेट्स एंजिनियों किसा ज़्यादा शेयर करें लाइव क्लासे लेरें और आपकी तैयारी और भी मिलती रहेगी तब तक के लिए धन्यवाद जय जवान जय किसान जय गोपाल